आज हमारी पूरी फैमिली छत पर पहुंच चुकी है। सब लोग मिलकर बनाने वाले हैं gajar ka halwa. सिगड़ी पर बनाएंगे। सिगड़ी पर पहली बार मैं gajar ka halwa ट्राई कर रही हूँ। पनीर टिक्का वगैरह तो बनाया है, halwa कभी नहीं बनाया, लेकिन जब बनाया ना तो बहुत ही ज़बरदस्त बना है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए सबसे पहले यहाँ पर गाजरें ले ली है, बहुत बढ़िया तरीके से इन्हें धो लिया है। दो किलो gajar ka halwa बन रहा है। अम, आप चाहें तो इसे कम या ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकते हैं। तो सबसे पहले गाजरों को मैं छील रही हूँ। छत पर पूरी फैमिली पहुंची हुई है तो कोई ना कोई कुछ ना कुछ काम कर ही रहा है। कोई गाजर धो रहा है तो कोई छील रहा है तो कोई सिगड़ी जलाने की तैयारी कर रहा है। लेकिन हाँ, मुझसे ये कहा गया है कि हमारा वीडियो मत बनाना, हाँ, वरना तुम्हारी खैर नहीं है। खैर कोई बात नहीं। अ, यहाँ पर देखिए गाजरों को मैंने छील लिया है और उसके बाद सबसे मुश्किल काम कर रही हूँ इन्हें कद्दूकस करने का। थोड़ी गाजरें मैंने कद्दूकस की, थोड़ी पापा जी ने की, मिलजुल कर काम जो है वो कंप्लीट हो गया और सारी की सारी गाजरें जो है वो हमने कद्दूकस कर ली। फाइनली सिगड़ी भी जल गई। इसे जलने में आधे घंटे का टाइम तो लग ही गया बाबा। उसके बाद यहाँ पर कढ़ाई में मैं डाल रही हूँ घी। अब हलवे में मैं तो दो चम्मच घी ही डाल रही थी, लेकिन पीछे से मम्मी जी ने आवाज़ लगाई, पूरा डाल पूरा, halwa चोखा बनना चाहिए। मैंने कहा कि चलो भाई ठीक है, आप कह रहे हैं तो चार पांच चम्मच घी के डाल देते हैं। उसके बाद जितनी भी गाजरें हमने कद्दूकस की थी वो हम डाल देंगे इस कढ़ाई में। उसके साथ साथ देखिए बातें, मस्ती, मज़े ये सब चल रहा है। छत पर मज़ा आ गया था सीरियसली उस दिन, और ठंडी ठंडी हवा भी चल रही थी तो और ज़्यादा मज़ा आ गया। अब देखिए घी और गाजर को कम से कम पाँच मिनट तक हम इसी तरीके से लगातार चलाते हुए भून रहे थे। इससे ना गाजरों में बहुत अच्छी सी खुशबू आ जाती है। तो ये प्रोसेस आप ज़रूर से करें। अब जैसे ये हो जाएगा तब हम क्या करेंगे, इसमें दूध डालेंगे। तो दो किलो जैसे गाजर ली है तो डेढ़ किलो मैंने यहाँ पर दूध लिया है। जो दूध मैंने लिया है वो फुल फैट लिया है, यानी कि फुल क्रीम वाला जो दूध आता है उसका मैंने यूज़ किया है। अगर आप फुल क्रीम दूध लेंगे हलवे के लिए तो halwa जो है वो बहुत अच्छा बनेगा। अब देखिए हमारा काम ये है कि इसे हम लगातार चलाते रहें या बीच-बीच में भी हम इसे चला सकते हैं, क्योंकि जितना अच्छा ये घुटेगा ना उतना ही बढ़िया इसका स्वाद भी आएगा। तो थोड़ा-थोड़ा मैं चलाती जा रही थी, फिर बीच में मुझे लगी भूख तो मैं चली गई खाना खाने के लिए, और यहाँ पर दीदी जो है उन्होंने थोड़ी देर के लिए इस हलवे को चलाया और आप देख सकते हैं लगभग लगभग जो दूध है इसका वो सूख चुका है। तो बस जैसे ही दूध सूख जाएगा हम इसमें चीनी डाल देंगे। अब यहाँ पर जो गाजरें थी ना वो बहुत ही अच्छी मीठी गाजरें थी, फिर मैंने उसी हिसाब से यहाँ पर एक छोटी कटोरी के हिसाब से मैंने चीनी डाल दी। चीनी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, कितनी मीठी गाजरें हैं उस हिसाब से आप चीनी डालिए। अब हमारा काम ये है कि चीनी जो है वो पानी छोड़ेगी, तो हमें इसका पानी जो है वो सुखाते रहना है। तो बस इसी तरीके से हम इसे लगातार चलाते रहेंगे ताकि जो चीनी का पानी है वो साथ के साथ सूखता चला जाए। और आप देख सकते हैं halwa जो है वो कितना बढ़िया घुटा है। हम लोगों ने हमारा हाथ नहीं रोका, कभी मैं चलाती जा रही थी तो कभी दीदी चलाती जा रही थी। तो देखिए जो चीनी का पानी है वो भी सूख गया है और अब मैंने इसमें मावा डाला है। मावा को खोया भी कहा जाता है। 200 ग्राम मावा मैंने इसमें डाला है। अगर आप मावा नहीं डालना चाहते हैं तो अगर 2 किलो गाजर है तो आप 2 किलो दूध का ही यूज़ करें, फिर आप मावा स्किप कर सकते हैं। तो देखिए मावे को हमने 5-6 मिनट तक बहुत ही बढ़िया तरीके से भून लिया है। halwa जो है वो काफ़ी अच्छा लग रहा है। अब इसमें मैं ड्राई फ्रूट्स डाल रही हूँ, काजू, बादाम और किशमिश। आप चाहें तो ड्राई फ्रूट्स को घी में थोड़ा भून कर भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं डायरेक्टली ही डाल रही हूँ। चाहें तो फ्लेवरिंग के लिए आप इलायची का पाउडर भी डाल सकते हैं। मैं उस टाइम भूल गई थी इसलिए मैंने नहीं डाला। थोड़ा सा घी बच गया था, मुझे लगा मम्मी जी डांट ना लगा दे मुझे, इसलिए मैंने वो बचा हुआ घी भी ऊपर से और डाल दिया। तो बस हमने इसे मिक्स किया और गर्मा गर्म gajar ka halwa बनकर तैयार है। वैसे तो हम बहुत सारी चीज़ें बनाते रहते हैं, लेकिन इस तरीके से फैमिली के साथ बैठकर एक साथ जहाँ सब लोग काम कर रहे हों, ऐसे बनाने में ना बड़ा मज़ा आता है। कैसी लगी है आपको ये रेसिपी मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। जल्दी मिलेंगे हम अगली रेसिपी के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।